हेलो जवानों, कैसे हो? स्वागत है आपको अपने प्यारे YouTube channel indeforce academy serve to student विद्यार्थियों की सेवा में। दोस्तों, अपन का जो Mock Test है वो चल रहा है। दो Mock Test अपने हो चुके, ये है तीसरा Mock Test. <clears throat> हम Previous Year Questions को साथ लेकर के और कुछ अदर क्वेश्चन मिक्सअप करके अपन Mock Test कर रहे हैं। दोस्तों, कल एक स्टूडेंट ने कहा कि सर ये जो पीडीएफ है ये Previous Year Question नहीं है, मेरे पास ऑलरेडी पड़ी हुई है। देखो दोस्तों, ये जो पीडीएफ्स हैं मेरे पास जो ऑनलाइन स्टोर है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ 710 क्वेश्चंस जो टॉप मोस्ट और प्रीवियस ईयर बेसिक क्वेश्चंस हैं वो भी आपको इस नीचे लिंक में मिल जाएगी। तो बहुत सी पीडीएफ है जो मैंने लास्ट ईयर प्रोवाइड करवाई थी स्टूडेंट्स को, तो ये उनमें से एक है, ठीक है। तो मैंने मेरे व्हाट्सएप ग्रुप्स और टेलीग्राम ग्रुप्स के द्वारा जो मैंने आपको Previous Year Questions या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ प्रोवाइड करवाई है, मान लो मैं नेक्स्ट ईयर आपको मैं वो पीडीएफ करवाऊँ या फिर वो क्वेश्चन सोल्व करवाऊँ, तो फिर ऐसा थोड़ी कि मैंने जो वो पीडीएफ है वो कहीं से ली है या फिर मतलब उसमें Previous Year Questions नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचा करो। आपका काम है क्वेश्चंस देखना, ठीक है। अगर अच्छे क्वेश्चंस हैं तो आप देखिए, अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे नहीं लगे तो नो प्रॉब्लम, आप और अच्छे क्वेश्चंस कहीं से जुगाड़ कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, देखो, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। कल हमने सिक्सटी क्वेश्चंस कर चुके थर्टी थर्टी टू Mock Test में। आज स्टार्ट करते हैं सिक्सटी वन से। देखो सिक्सटी वन नंबर जो क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन क्या है? A passenger standing in a bus, एक पैसेंजर है, यात्री है, वो बस में खड़ा हुआ है। When the bus takes a sudden turn, जब बस एकदम से टर्न ले लेती है यानी मुड़ जाती है तो क्या होता है? आउटवर्ड पुल ऑन हिम, वो बाहर की तरफ जाता है। इनर्शिया ऑफ मोशन, वो इनर्शिया ऑफ मोशन कहलाता है, या फिर चेंज इन मोमेंटम, उसका मोमेंटम चेंज होता है, या फिर डी ऑप्शन है चेंज इन एक्सेलरेशन, ठीक है। दोस्तों जैसे ही वो डायरेक्शन चेंज करेगी बस, तो शुरू में रेस्ट में था, डायरेक्शन सॉरी शुरू में मोशन में था, और जैसे डायरेक्शन चेंज करेगी तो उसे उसे हम इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन कहेंगे। यानी इसका करेक्ट आंसर है आउटवर्ड पुल ऑन हिम। ये नहीं कर सकते because दोस्तों ये जो इनर्शिया है, इनर्शिया ऑफ मोशन नहीं है, ठीक है, ये है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, यानी जो इसको जो झटका लगेगा वो डायरेक्शन चेंज होने के कारण लगेगा। इनर्शिया ऑफ मोशन कब होता? तब बस चल रही होती है, एकदम से रुक जाती, तब उसको जो झटका लगेगा वो लगेगा due to inertia of motion. और इनर्शिया ऑफ रेस्ट कब होता? तब वो बस खड़ी रही होती एकदम से चल जाती तो वो पीछे की तरफ जाता, उसे अपन कहते थे inertia of rest. I hope समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है, when pressure is increase then the melting point of ice.
प्रेशर बढ़ाओगे तो आइस के मेल्टिंग पॉइंट पर क्या फ़र्क पड़ेगा? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये नेवी में काफ़ी बार आ चुका है ना, और Airforce में भी आ चुका, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रेशर बढ़ाने पर आइस के मेल्टिंग पॉइंट पर क्या फ़र्क पड़ता है? दोस्तों आइस के मेल्टिंग पॉइंट पर नहीं बल्कि हर एक जो अपने पास मटेरियल है सबके मेल्टिंग पॉइंट पर फ़र्क पड़ेगा। जैसे ही आप प्रेशर बढ़ाओगे जो मेल्टिंग पॉइंट है वो डिक्रीज हो जाता है, यानी करेक्ट आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन है ना, डिक्रीज। ठीक है, लेकिन जैसे आप प्रेशर बढ़ाओगे जो आपका बॉइलिंग पॉइंट है वो इंक्रीज हो जाता है, यानी बॉइलिंग पॉइंट तो इंक्रीज होगा और मेल्टिंग पॉइंट है वो डिक्रीज होगा। लेकिन यहाँ पे तो मेल्टिंग पॉइंट पूछा था तो करेक्ट आंसर हो गया डिक्रीज। क्वेश्चन नंबर 63 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। Longitudinal waves can not travel through. देखो जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है इसका एक अच्छा सा एग्जाम्पल है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है, साउंड वेव। दोस्तों साउंड वेव जो है वो एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जो होती हैं अनुप्रस्थ तरंगे या अनुदैर्ध्य तरंगे, तो जो अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव्स वो वैक्यूम में से ट्रेवल नहीं कर सकती, because इनको ट्रेवल करने के लिए एक मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। वो सॉलिड में से भी ट्रेवल कर सकती हैं, लिक्विड में से भी ट्रेवल कर सकती हैं और गैस में से भी। बट इसने पूछा कैन नॉट ट्रेवल, यानी वो वैक्यूम में से ट्रेवल नहीं कर सकती। क्वेश्चन नंबर 63 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन। अब अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 64 पर। Electrostatic precipitator is use to control the pollution of. जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपिटेटर यूज किया जाता है वो किस प्रकार का पोल्यूशन कंट्रोल करता है? तो दोस्तों जो इसका जो करेक्ट आंसर वो होगा एयर, है ना। जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपिटेटर होता है वो एयर पोल्यूशन कंट्रोल करने के काम आता है। वो किस तरह वर्क करता है आप उसे गूगल पर सर्च कर सकते हो, ठीक है, ये अपन यहाँ पे नहीं बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 65 क्या है? The sky appears blue. Sky blue क्यों दिखता है? ये भी नेवी ने काफ़ी बार पूछा है। देखो जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन आते हैं वो दोस्तों नेवी में ज़्यादा आते हैं। The sky appears blue because of, तो स्काई ब्लू इसलिए दिखता है क्योंकि वहाँ पे जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट, बहुत ज़्यादा लाइट, ब्लू लाइट है वो ज़्यादा स्केट स्कैटर होती है और वो ज़्यादा बिखरी रहती है, ठीक है। जो करेक्ट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन। और हमें भी ब्लू लाइट ही ज़्यादा दिखती है, ठीक है, इतनी दूरी से। क्वेश्चन नंबर 66 जो है, dynamo is a device for converting. इसका जो करेक्ट आंसर वो होगा, वो होगा डायनामो। आप कहोगे यार इसमें तो पबजी का ऑप्शन नहीं है, है ना। डायनामो एक ऐसा डिवाइस है दोस्तों जो कि मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है। जैसे कि डायनामो कोई अलग चीज़ मत समझो आप, अपना जो जनरेटर है जो ब्याह शादियों में यूज होता है ना, विवाह शादियों में, है ना, तो जो जनरेटर है वो एक प्रकार से डायनामो है। आप उसे घुमाओगे, मैकेनिकल वर्क करो, सॉरी मैकेनिकल एनर्जी दोगे, वो उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता रहेगा, है ना। ये डायनामो वाला क्वेश्चन भी काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 67 है, oil rises up the wick in a lamp. जो लैंप की जो वीक यानी एक प्रकार से कह सकते हैं एक जो मतलब नली सी लगी रहती है कपड़े की या किसी चीज़ की, उसमें ऑयल राइज हो जाता है, ऊपर तक चला जाता है। कारण क्या है? देखो इसका कारण है कैपिलरी, है ना। जैसे कि पेड़ पौधों में क्या होता है, पानी जड़ से अपने आप पत्तों तक पहुंच जाता है ऊपर तक, है ना। और जो इसके एक और एग्जाम्पल है, जो रुई है वो एक थोड़ी सी गिल्ली होने पर सारी रुई में पानी फैल जाता है। एक पेज है, अगर उस पर अगर आप थोड़ा सा पानी और ऑयल डाल देंगे तो वो फैल जाएगा पूरे पेज पर। तो ये सब जो फिनोमिना है वो है कैपिलरी एक्शंस के फिनोमिना। करेक्ट आंसर क्या हो गया? D option is the right answer. I hope मज़ा आ रहा होगा आपको ये Mock Test सोल्व करने में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 68 आपके सामने, in the atmosphere ultraviolet rays are absorb by. Atmosphere की जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं वो कौन एब्जॉर्ब करता है? तो आपको तो पता ही है भाई, जो ओजोन जो परत है अपनी, ओजोन जो लेयर है वो अल्ट्रावायलेट रेज को एब्जॉर्ब करने के काम आती है। तो आपका आपको हो गया sir C option is the right answer, है ना। देखो जो ओजोन लेयर है वो काम आती है, ना कि ओजोन गैस, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया दोस्तों? आप देखो ओजोन जो लेयर है वो एक प्रकार से ओ थ्री है और ऑक्सीजन भी तो ऑक्सीजन की तो पार्ट है इसमें। जो इसका एक प्रकार से अपन कह सकते हैं मोस्ट सुटेबल आंसर होगा, ठीक है, वो होगा ओजोन, पता ही है। लेकिन ओजोन ना हो तो आप करेक्ट आंसर ए ऑप्शन यानी ऑक्सीजन भी कर सकते हैं, because ozone क्या है, ऑक्सीजन के जो थ्री मॉलिक्यूल्स हैं वो एक साथ जुड़े हुए होते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 क्या है, an electron microscope give gives higher magnification than an optical microscope. जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है उससे आप ज़्यादा बड़ी चीज़ों को देख सकते हैं, मतलब ज़्यादा ची, बड़ी चीज़ें दिखती हैं, सॉरी, है ना। लेकिन जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप से आप देखेंगे तो वही चीज़ें आपको थोड़ी सी मतलब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अपेक्षाकृत छोटी दिखाई देंगी। इसका कारण क्या है कि भाई इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में ऐसा क्या है कि आपको चीज़ें ज़्यादा बड़ी दिखाई देती हैं। तो दोस्तों जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की जो वेवलेंथ है ना वो स्मॉलर है, ठीक है। और जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप, देखो करेक्ट आंसर है the wavelength of election electrons is smaller as compare to the wavelength of visible light. समझ में आया? और आप छोटी से छोटी वेवलेंथ भी आप वहाँ पे देख सकते हैं। करेक्ट आंसर हो गया डी ऑप्शन दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 70 है आपके सामने, For a body moving with no uniform velocity and uniform acceleration. एक ऐसी बॉडी है जिसके पास ना तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी है, ठीक है, एंड यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ना यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, तो क्या होगा? देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी नहीं है तो इसका जो ए ऑप्शन है वो है डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ लीनियर होगा। बी ऑप्शन जो है वो है डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है वो नॉन लीनियर होगा। सिंपल सी बात है भाई, वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, इसका मतलब अलग अलग टाइम में अलग अलग डिस्टेंस वो कवर कर रही है, तो ये टाइम और डिस्टेंस का जो ग्राफ है वो कुछ ऐसा सा होगा, मतलब कहने मतलब लीनियर नहीं होगा। लीनियर तो तब होता है तब वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है। क्वेश्चन नंबर 71 है Lambert's law is related to. Lambert's law ये नेवी में आया क्वेश्चन है मेरे भाइयों। तो लैम्बर्ट्स लॉ जो है वो किससे रिलेट है, तो आपको पता होना चाहिए जो लैम्बर्ट्स लॉ है वो रिलेट है इल्यूमिनेशन, है ना। करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन, इल्यूमिनेशन। 72 है which of the following laws validates. Question number 72 है which of the following laws validates the statement that matter can neither be created और नॉर बी डिस्ट्रॉयड। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, ये जो लॉज है वो है law of conservation of mass के अकॉर्डिंग। इसका मतलब ना तो आप कोई मास कन्वर्ट सॉरी क्रिएट कर सकते और ना ही वो मास आप डिस्ट्रॉय कर सकते। करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? Correct answer is the C option. ठीक है, समझ आ गया होगा। Law of conservation of energy क्या है, ना तो आप एनर्जी बना सकते ना उसे डिस्ट्रॉय कर सकते। ठीक है, I hope समझ आ गया होगा। ली चैटलियर प्रिंसिपल क्या है, ये भी मास और एनर्जी का जो बखान नहीं करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 73 है डेसिबल किसकी यूनिट है, है ना। अच्छा क्वेश्चन है एक प्रकार से, बाकी मतलब आप कर सकते हो आसानी से, ये नेवी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो जो इसका जो करेक्ट आंसर वो होगा इंटेंसिटी ऑफ साउंड। साउंड की जो इंटेंसिटी है उसकी जो यूनिट है वो होती है decibel, dB. Speed of light की यूनिट क्या होती है, metre per second. Intensity of heat की क्या होती है, वोट पर केजी पर केल्विन, ऐसा सा समथिंग होता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा इंटेंसिटी ऑफ साउंड। 74 क्या होता है, the term isoneph indicates the lines of equal. जो एक टर्म है आइसोनेफ वो क्या इंडिकेट करती है कि लाइंस ऑफ इक्वल, मतलब इंडिकेशन क्या दर्शाता है। तो ये दोस्तों ये जो आइसोनेफ क्या होता है, ये होता है lines of equal cloudiness. Equal cloudiness की जो लाइंस है उसे अपन आइसोनेफ कहते हैं। कई कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ये क्वेश्चन छोड़ने के होते हैं, आप ना तो इसे कहीं देखते या फिर ना आप कहीं नॉर्मली पढ़ते। ठीक है, कई बार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 75 है the atmosphere layer reflecting radio waves is called. जो रेडियो वेव को, जो रेडियो वेव्स होते हैं उनको रिफ्लेक्ट कर देती है, वो कौन सी एटमॉस्फेरिक लेयर है, तो आपको पता होना चाहिए वो है आयनोस्फीयर। आयनोस्फीयर जो है वो रेडियो लेयर को रिफ्लेक्ट कर देती है।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 76 है, cryogenics is a science dealing with. Cryogenics किसे कहते हैं, कौन सी साइंस को क्रायोजेनिक्स कहते हैं? तो करेक्ट आंसर हो गया लो टेम्परेचर्स। लो टेम्परेचर्स की जो स्टडी होती है उसे अपन क्रायोजेनिक्स कहते हैं। ठीक है, आई होप समझ आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर 77 है, the mass energy relation is the outcomes of. जो मास एनर्जी रिलेशन है उसे अपन क्या बोलते हैं? तो देखो आइंस्टीन ने भी ये कहा था, सॉरी मैक्सवेल ने ये कहा था कि जब मैं मर जाऊंगा और मुझे भगवान मिलेंगे तो मैं भगवान से यही पूछूंगा कि क्या थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी जो है वो सच में ए, मतलब वर्क करती है, जैसा कि हमने आइंस्टीन ने डेराइव किया, जैसे कि मैंने डेराइव किया। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, जो मास एनर्जी रिलेशन है उसे अपन कहते हैं स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, जिस पर आइंस्टीन ने बहुत वर्क किया था। क्वेश्चन नंबर 78 है, which of the following are used for accurately measuring very, uh, very small time intervals? इनमें से कौन सी जो चीज़ है वो बहुत ही स्मॉल टाइम इंटरवल यानी छोटे छोटे पल जो होते हैं, छोटे छोटे क्षण जो होते हैं, उनको भी एक्यूरेट मेजर कर लेती है। ठीक है, तो देखो पहला ऑप्शन है पल्सर्स, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है क्वार्ट्ज क्लॉक्स, तीसरा ऑप्शन है एटॉमिक क्लॉक्स। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा एटॉमिक क्लॉक्स। जो एटॉमिक क्लॉक्स होती हैं वो छोटे छोटे क्षण को यानी छोटे छोटे पल को भी बड़ी आसानी से माप लेती हैं, यानी अपन स्ट्रिक्टली मतलब बिल्कुल एक्यूरेटली मेजर कर लेती हैं। क्वेश्चन नंबर 79 है, danger signals are generally red. Danger signal है वो रेड होते हैं, क्यों भाई, क्या कारण है? तो आपको पता होना चाहिए कि रेड क्यों होते हैं डेंजर सिग्नल्स। बिकॉज जो डेंजर सिग्नल्स हैं वो रेड इसलिए होते हैं कि जो रेड की वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होती है, वेवलेंथ बहुत ज़्यादा नहीं, वो बहुत दूरी तक बिना रेड लाइट है वो डिवाइड नहीं होती ज़्यादा, बस दू, बहुत दूरी तक जा सकती है वो, यानी उसका जो डेविएशन होता है वो बहुत ही कम होता है, लीस्ट डेविएशन, यानी डिवाइड नहीं होती, वो लंबी दूरी तक चली जाती हैं। Question number 80, a simple microscope consist of. ये इतना अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, एयरफोर्स में लास्ट टाइम ही आया था। सिंपल माइक्रोस्कोप क्या चीज़ रखता है, सिंपल माइक्रोस्कोप में क्या होता है? तो करेक्ट आंसर होगा a short focus convex lens, है ना, छोटे जो फोकस दूरी का एक कॉन्वेक्स लेंस यानी कह सकते हैं उत्तल लेंस लगा हुआ होता है सिंपल माइक्रोस्कोप में।
ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 81 आपके सामने, an oil drop spreads over water. एक ऑयल ड्रॉप है वो पूरे पानी के ऊपर फैल जाती है बिकॉज ऑफ, तो आपको पता ही है ये सब कुछ सरफेस टेंशन के कारण होता है, क्योंकि surface tension of oil is much smaller than water, यानी जो वाटर की जो सरफेस टेंशन वो ऑयल के रेस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण ऑयल उसकी सरफेस टेंशन को तोड़ नहीं पाता और वो ऊपर ही तैरता रहता है। आई होप समझ आ रहा होगा। ये तो बिल्कुल मत कर देना भाई, oil is lighter than water, बिल्कुल गलत है। करेक्ट ऑप्शन होगा डी ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82 है, the device which convert AC to DC. वो डिवाइस जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है, तो ऐसे डिवाइस को आप क्या कहते हैं? तो सिंपल सी बात है, आप ऐसे डिवाइस को रेक्टिफायर कहते हैं। और जब अपना पहला क्वेश्चन था इस Mock Test का, रेक्टिफायर का क्या काम होता है, है ना, ये क्वेश्चन मैंने कहा था Navy Airforce दोनों में आया है, पहला क्वेश्चन है अपने Mock Test का। तो बताओ दोस्तों, रेक्टिफायर का जो काम होता है वो होता है करंट को प्योरीफाई करना, यानी अल्टरनेटिंग करंट क्या होता है वो डिफरेंट डायरेक्शन में जा सकता है, लेकिन डायरेक्ट करंट क्या होता है वो एक सिंगल डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। तो करंट का प्योरीफाई का मतलब होता है एसी को डीसी में करना। अगर आप एसी करंट को डीसी में कर रहे हो तो वो प्रोसेस कही जाती है प्योरीफाइंग ऑफ करंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 83 आपके सामने, knot is measure of. Knot में आप किस चीज़ को नापते हैं? तो दोस्तों स्पीड ऑफ शिप, यानी जहाज की जो स्पीड है, जो चाल है, उसे अपन नोट में मेजर करते हैं, ठीक है। 3 knot, 4 knot, something something. 84 number question, when the main switch of the house is put off it disconnects. जब अपन मेन स्विच को बंद कर देते हैं तो कौन सी चीज़ डिस्कनेक्ट हो जाती है? ए ऑप्शन है लाइव वायर, यानी वो वायर जिसमें बिजली आती है वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। लाइव और अर्थ वायर दोनों को डिस्कनेक्ट हो जाता है, live wire and the neutral wire. देखो वायर तीन प्रकार के होते हैं, एक तो वो वायर जिसमें से बिजली आती है, लाइव लाइव वायर कहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है। दूसरा होता है न्यूट्रल वायर और तीसरा होता है अर्थिंग वायर। तो दोस्तों आप जैसे ही स्विच ऑफ करते हो हाउस होल्ड को, या मतलब कोई भी आप स्विच ऑफ करते हो, तो आप दो चीज़ों को डिस्कनेक्ट करते हो, दो वायर को डिस्कनेक्ट कर देते हो, एक तो लाइव वायर को और न्यूट्रल वायर को। करेक्ट आंसर क्या हो गया? C option is the right answer. Question number 85 जो है, heat from the sun reaches earth. अरे ये तो कल भी आया था, इसलिए मैं कह रहा हूँ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार आ चुका कि जो अर्थ के पास जो सन से हीट आती है वो किस प्रोसेस के कारण आती है। तो आपको पता है रेडिएशन के कारण। रेडिएशन के कारण क्यों आती है? बिकॉज मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती।
ठीक है। अर्थ जब सॉरी सन की जो हीट अपने अर्थ पर आती है तो उसे मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 86, sorry, which of the following produce more severe bumps. कहने का मतलब इसमें से कौन सी चीज़ है जो ज़्यादा सेवर बम्प्स जो वो प्रोड्यूस करती है। तो दोस्तों 86 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा स्टीम। मतलब सेवर बम्प्स का मतलब होता है एक प्रकार से ज़्यादा घाव, है ना, जो ज़्यादा हमें ठेस पहुंचाती है, तो वो कौन सी है? स्टीम। करेक्ट आंसर क्या होगा? C option, steam is the right answer. Question number 86 कौन सा आएगा? हमने कौन सा कर लिया? 86 कर लिया। अब अपन 87 पे पहुंचेंगे। क्वेश्चन नंबर 87 है दोस्तों, the sudden fall of atmospheric pressure. यार भाई ये कल भी मैंने दो दो बार क्वेश्चन करवा दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए बार बार मैं आपको करवा रहा हूँ, बार बार ये आया हुआ डिफेंस में, है ना, कि भाई बैरोमीटर में एकदम से अगर इंडिकेशन गिर जाए तो वो किसका आ, मतलब क्या चीज़ शो करता है। तो सिंपल सी बात है भाई, वो स्ट्रॉम ऐसे शो करता है कि भाई आंधी तूफान आने वाला है। B option is the right answer. Question number 88 है, magnetism in materials is due to. Materials में जो चुंबकत्व उत्पन्न होता हो किसके कारण होता है? तो आपको पता ही है वो होता है circular motion of electrons, electrons के सर्कुलर मोशन के कारण। क्योंकि क्या होता है, एटम्स होता है ना, उसमें एक न्यूक्लियस होता है और उसके बार बार इलेक्ट्रॉन्स चक्कर काटते हैं, तो जो इलेक्ट्रॉन्स जो चक्कर काटते हैं बार बार सर्कुलर मोशन में, उसके कारण मैग्नेटिज्म उत्पन्न होता है मटेरियल्स में। क्योंकि जैसे ही चार्ज मूव करेंगे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। क्वेश्चन नंबर 89 क्या है, short sight in human eyes. जो शॉर्ट साइटनेस होता है वो किसके या कौन सा लेंस पहनने से सही होता है? तो जो करेक्ट आंसर होगा कॉनकेव लेंस, यानी बी ऑप्शन। कॉनकेव लेंस पहनने से आप शॉर्ट साइटनेस की जो बीमारी है आप उसे दूर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 है दोस्तों, what is the reason for twinkling of star. Star जो ट्विंकल करते हैं उसका कारण क्या है? जो स्टार का ट्विंकलिंग का कारण है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। क्या? Atmospheric refraction is the right answer, correct option होगा इसका डी ऑप्शन होगा। दोस्तों आज हमने और 30 क्वेश्चन किए। दोस्तों अगर आपको सीरीज अच्छी लग रही हो ना तो दोस्तों तक जरूर पहुंचिए और इस सीरीज में आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, ये मेरा वादा है। थैंक यू जवानों, have a nice day, love you all, जय हिंद, जय भारत।